नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज के इस वीडियो में हम NEET आईआईटी से रिलेटेड वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम धारामापी के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि धारामापी होता क्या है, इसकी बनावट किस प्रकार की होती है, इसका सिद्धांत कैसा होता है, ये कितने प्रकार के होते हैं, इसके साथ में हम किसी धारामापी को एमीटर में या वोल्टमीटर में कैसे रूपांतरित कर सकते हैं, साथ में धारामापी पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी यहाँ पर हम देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन पर दबा दीजिए ताकि आपको आगे की videos की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे धारामापी होता क्या है। देखिए, नाम से ही स्पष्ट है, धारा का मापन करने वाला जो उपकरण है उसी को हम धारामापी कहते हैं, Galvanometer कहा जाता है। तो देखिए, एक ऐसा उपकरण जो धारा का संसूचन करता है, धारा का मापन करता है। संसूचन का मतलब है किसी तार में से, किसी परिपथ में से बहने वाली धारा का पता लगाता है कि धारा बह रही है या नहीं बह रही। साथ में ये धारा की दिशा को भी इंगित करता है। तो वैसे तो धारा का मापन करने वाला एक अन्य उपकरण है एमीटर, लेकिन एमीटर की सहायता से केवल धारा का मापन होता है, दिशा का मापन नहीं होता। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS academy पर। और आज के इस वीडियो में हम NEET आईआईटी से रिलेटेड वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम कक्षा 12 का फोर्थ चैप्टर गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण टॉपिक धारामापी का अध्ययन करने वाले हैं। इस वीडियो में आप धारामापी के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे, जिसमें आप देखेंगे धारामापी होता क्या है, इसके बनावट सिद्धांत के बारे में चर्चा करेंगे। साथ में हम किसी धारामापी को एमीटर या वोल्टमीटर में कैसे रूपांतरित कर सकते हैं और इन सब बिंदुओं पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी यहाँ पर देखने वाले हैं, समझने वाले हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की videos के नोटिफिकेशन मिलते रहे।
अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे धारा मापी। धारा मापी होता क्या है? नाम से ही स्पष्ट है कि एक ऐसा उपकरण है जो धारा का मापन करता है। तो देखिए, इससे पहले भी हमने एक उपकरण पढ़ा है, एमीटर। तो देखिए, एमीटर की सहायता से भी धारा का मापन ही होता है, लेकिन धारा मापी के द्वारा धारा का संसूचन, धारा की दिशा मापन, तीनों काम हो सकते हैं। तो एक ऐसा उपकरण है जो धारा का संसूचन करता है, मतलब धारा का पता लगाता है किसी परिपथ में से धारा बह रही है कि नहीं बह रही, ये धारा मापी के द्वारा पता लगाया जाता है। धारा का मापन करता है, धारा की दिशा को बताता है। तो उस उपकरण को हम कह रहे हैं धारा मापी। क्लियर? तो यहां पर ये जो धारा मापी है ये धारा का संसूचन करता है, धारा का पता लगाता है कि बह रही है या नहीं बह रही। ओके, संसूचन करता है, मापन करता है, दिशा को बताता है। क्लियर? अब देखिए, जो धारा मापी है वो दो प्रकार के होते हैं। धारा मापी दो प्रकार के होंगे, कौन कौन से होंगे देखेंगे आप यहां पर। धारा मापी के प्रकार दो प्रकार के होते हैं। चल कुंडली धारामापी, पहला जो प्रकार है वो है चल कुंडली, चल कुंडली धारामापी, और दूसरा है चल चुंबक धारामापी। चल चुंबक धारामापी। तो देखिए, इसमें ये जो कुंडली है वो चलायमान रहती है, कुंडली है वो गति करती है। ठीक है, चलायमान का मतलब है यहां पर जो कुंडली होती है, अभी हम आपको बताएंगे कुंडली कौन सी कुंडली की बात कर रहे हैं हम। तो जो कुंडली होती है इसमें ये मूविंग पोजीशन में होती है। यहाँ पर जो चुंबक है वो मूविंग पोजीशन में होती है। कुंडली यहाँ पर स्थिर रहेगी, चुंबक गति करेंगे, चुंबक घूमेगी। यहाँ पर इसका उल्टा है, चुंबक स्थिर रहेगी और उनके द्वारा उत्पन्न जो मैग्नेटिक फील्ड है उसमें कोयल घूमेगी, कुंडली घूमेगी। ठीक है, अब देखिए, वैसे तो हमारे सिलेबस में चल कुंडली धारा मापी है, जो एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक है उसमें चल कुंडली धारा मापी है, और इसी के बारे में ही यहाँ पर हम डिटेल से अध्ययन करने वाले हैं। देखिए क्या है, एक तो जो चल कुंडली धारामापी है वो भी दो प्रकार की होती है, निलंबित चल कुंडली धारामापी और किलकित चल कुंडली धारामापी। तो देखिए इसके भी कितने प्रकार हैं, ये भी दो प्रकार की है। तो पहला जो इसमें प्रकार है किलकित चल कुंडली धारामापी, किलकित चल कुंडली धारामापी, और दूसरा इसका प्रकार है वो है निलंबित चल कुंडली धारामापी। तो हम यहां पर इसका ये वाला पार्ट पढ़ने वाले हैं, ये वाला, ठीक है। तो यदि आपके सिलेबस में कहीं पर भी धारामापी आए तो वो हम पढ़ने वाले हैं चल कुंडली धारामापी और उसमें भी निलंबित चल कुंडली धारामापी। तो इनमें ज़्यादा कॉन्सेप्ट, मतलब जो कॉन्सेप्ट है वो सेम ही रहता है, इनकी बनावट में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। इसमें जो कुंडली होती है वो लटकी होती है और इसमें जो कुंडली होती है दो चूल के बीच में फंसाई जाती है और स्वतंत्रतापूर्वक घूमने के लिए छोड़ी जाती है। तो इसमें दो चूल के बीच में और इसमें ऐसे लटकाई जाती है। ओके, तो दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। हम यहाँ पर पढ़ेंगे निलंबित चल कुंडली धारामापी और इसे हम केवल चल कुंडली धारामापी कहेंगे या केवल धारामापी कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर और सब के बारे में पढ़ नहीं रहे तो उनके बारे में हम ज़्यादा बात भी नहीं करेंगे। तो देखो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर धारामापी की बनावट, कि कोई भी जो धारामापी है उसकी मूलभूत जो संरचना है वो किस प्रकार की होती है। तो देखिए इसमें दो अवतलाकार कटे हुए चुंबक होते हैं इस तरीके से। वैसे एक्चुअल में एक ही चुंबक को दो भागों में काटकर बना लिया जाता है। इस तरीके से दो अवतलाकार कटे हुए, उनका जो फेस होगा वो अवतलाकार होगा, इस तरीके से होगा। जैसे ऐसे है तो ये वाला जो फेस है इसका ये इस तरीके से अंदर से धंसा हुआ है, इसका ये वाला फेस है अंदर से धंसा हुआ है, अवतलाकार है। ओके, अब इन दोनों चुंबकों के मध्य एक आयताकार कुंडली रखी होती है। ये हमारे पास में एक कोयल है, इसके ऊपर विद्युत रुद्ध तांबे के तार लिपटे होते हैं। इसके ऊपर विद्युत रुद्ध तांबे के तार लिपटे होंगे और उसका जो एक तार है वो यहां से इस तरीके से यहां पर एक स्प्रिंग लगी होगी। क्या लगी होगी? एक स्प्रिंग यहां पर लगी होती है और उस स्प्रिंग को यहाँ से लटकाया हुआ होता है। निलंबित चल कुंडली धारामापी इसीलिए तो इसी को कहा गया है, इसको लटकाया जाता है। यहां से ही इसके एक भाग से संकेतक यहां पर लगा होगा। ये वाला तार यहां से जुड़ा हुआ है, इसको टर्मिनल टी वन कह दूं मैं, ठीक है। इसका दूसरा वाला जो हिस्सा है वो भी एक स्प्रिंग से जुड़ा होता है और वो जो स्प्रिंग है वो टी टू से जुड़ी होती है। ये एक अन्य टर्मिनल है। तो इसकी बनावट को एक बार समझ लें। यहां पर एक कच्चे लोहे की बेलनाकार क्रोड होती है। ये कच्चे लोहे का बेलन है, यहां पर बीचों बीच रखा होता है। तो एक एक करके देखो, बनावट में यही है। तो इनमें क्या क्या लगा है वो एक बार समझ लीजिए, और इनका यूज क्या है, ये क्या काम करते हैं, इनको भी एक बार समझ लेंगे। तो देखिए, ये हमारे पास में एक स्प्रिंग है, ये भी हमारे पास में एक स्प्रिंग है। ये जो स्प्रिंग है इसको नाम देते हैं एस वन, इसको नाम देते हैं हम एस टू। ये हमारे पास में अवतलाकार कटे हुए चुंबक है, त्रिज्य चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने वाले चुंबक है, ठीक है। ये हमारे पास में है आयताकार कुंडली, आयताकार कुंडली, आयताकार कुंडली है ये। तो ये सब कुछ है इसमें, ओके। और ये है एक कच्चे लोहे की बेलनाकार क्रॉड, ये वाली कच्चे लोहे की है, कच्चे लोहे की बेलनाकार क्रोड। चलिए एक एक करके इन सब का यूज यहां पर समझ लेते हैं कि इनका काम क्या है या कैसे काम करता है, सब कुछ यहां पर हम समझेंगे। तो देखिए, यहां से सबसे पहले तो ये जो चुंबक है वो अवतलाकार कटे होते हैं। क्वेश्चन यही आ जाता है कि इनको इस तरीके से क्यों काटा जाता है। तो देखिए, इनके पीछे रीजन होता है। जैसे हम इसको ऊपर से इसका डायग्राम देखें तो ये इस तरीके से कटे हुए होंगे, ऐसे एक चुंबक कटी हुई है, ऐसे दूसरी वाली चुंबक कटी हुई है। तो यहाँ पर जो जैसे मान लीजिए कि ये आपके पास में कोयल है, इस तरीके से कोयल है, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है वो उत्तरी ध्रुव से बाहर निकलेगी और दक्षिणी ध्रुव की ओर जाएगी। तो जो मोस्टली जो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हैं वो इस कुंडली के तल से होकर जाएगी, ये इस तरीके से जाएगी ऐसे, ठीक है। या इसको कई बार देखो ऐसे भी दिखा देते, ऐसे करके दिखाते, इसमें प्रवेश करती हुई दिखाते हैं और इसमें बाहर निकलती, पर बट एक्चुअल में ऐसा है कि इसके तल से होकर गुजरती है ज़्यादातर। ये जो कॉयल है यहाँ से यहाँ तक तो ऊपर से देखने पर ये ऐसे ही नजर आएगी, तो इस कॉयल के तल में से होकर गुजरती है, ओके। तो यहाँ पर आप ध्यान दें चुंबकीय क्षेत्र इसका इधर हो गया और इसका जो क्षेत्रफल सदिश है या जो बात करें चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण स्मॉल एम, वो इस डायरेक्शन में, बी इस डायरेक्शन में, तो बी और एम दोनों के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री रहता है, इसलिए इन चुंबकों को अवतलाकार कटे हुए रूप में हम इसको लेते हैं। क्लियर हो गया? तो भाई इस तरीके से क्यों लेते हैं? क्योंकि इसको, इसके द्वारा उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इसके अंदर से होकर जाए, इसके चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण के लंबवत रहे और फलस्वरूप देखे जो बी और स्मॉल एम जिसे हम चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कह रहे हैं, इनके बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री रहना चाहिए और 90 डिग्री रहेगा तो इस कुंडली पर लगने वाला बलयुग्म आघूर्ण मैक्सिमम होगा। देखिए हमने लास्ट वीडियो में भी पढ़ा था कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र के अंदर यदि आप कोई कुंडली रख देते हैं तो उस कुंडली के ऊपर बल आघूर्ण काम करता है, तो बराबर N I A B sine theta या एम बी साइन थीटा। तो ये जो N I A B sine theta, इसमें ये जो साइन थीटा है, इसमें जो थीटा है वो 90 डिग्री हो जाएगा और साइन 90 की वैल्यू 1 हो जाएगी, तो टो है वो मैक्सिमम काम करेगा और एन आई ए के, एन आई ए बी के बराबर काम करेगा। क्लियर? अब देखें इसके अलावा इसमें यहां पर एक स्प्रिंग लगी है। स्प्रिंग ये जो तार है, स्प्रिंग का जो तार है वो फॉस्फर ब्रॉन्ज एक मिश्र धातु का बना हुआ है। तो ये जब कुंडली चुंबकीय क्षेत्र में इसमें से जब धारा प्रवाहित होगी तो कुंडली घूमेगी और कुंडली जब घूमेगी तो इस तार में ऐंठन उत्पन्न होगी। तार में क्या होगी? ऐंठन उत्पन्न होगी। तो तार को जैसे धारा प्रवाह बंद होगी तो उसी पोजीशन में वापस प्रारंभिक स्थिति में लाने का प्रयास करने वाला एक बल यहाँ पर क्रिएट होगा। तो ये जो तार है वो फॉस्फर ब्रॉन्ज मिश्र धातु का बना होता है, ये बार बार ऐसे ऐसे इस तरीके से घूमेगा। तो बार बार घूमने के पश्चात इसके टूटने की संभावना ज़्यादा होती है, लेकिन फॉस्फर ब्रॉन्ज में प्रत्यास्थता का गुण अधिक होता है, इसलिए यहाँ पर फॉस्फर ब्रॉन्ज मिश्र धातु का तार यूज में लेते हैं। तो चुंबक क्यों यूज में लेते हैं, फॉस्फर ब्रॉन्ज का तार क्यों यूज में लेते हैं, ये क्लियर हो गया। इसके अलावा ये जो आप कच्चे लोहे की क्रोड देख रहे हैं कि भाई ये कच्चे लोहे की क्रोड यहाँ पर क्यों यूज में लेते हैं, तो उसके पीछे रीजन आप समझें कि यहाँ से यहाँ पर भंवर धाराएं उत्पन्न होती है और वो भंवर धाराएं इसको दोलन गति करने से रोकती है। ये कुंडली ऐसे घूमेगी, अब जब धारा का प्रवाह बंद हो जाएगा तो वापस आएगी। तो कायदा तो ये है कि ये इस तरीके से दोलन गति करे इस स्प्रिंग के प्रभाव में, आगे पीछे ये इधर इस तरीके से घूमती रहे, बट ऐसा नहीं होने देती। कौन नहीं होने देती? ये कच्चे लोहे की क्रोड नहीं होने देती, इसके अंदर भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है, ये अवमंदन उत्पन्न करती है। वैसे जो नया सिलेबस है एनसीईआरटी का, उसमें भंवर धारा वाला जो टॉपिक है उसको हटा दिया, बट उसको पढ़ना चाहिए। इसमें कुछ ऐसी धाराएं क्रिएट होती है वो इसको दोलन गति नहीं करने देती, तो भंवर धाराएं इसमें इस कुंडली को दोलन गति नहीं करने देती। तो ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए। इसके अलावा ये जो आयताकार कुंडली है, इसके ऊपर विद्युत रुद्ध तांबे के तार यहां पर लिपटे होते हैं, तांबे के तार के ऊपर पॉलिश की हुई होती है। तो यहां पर इसकी जो बनावट है वो अच्छे से आपको समझ में आ गई होगी। एक यहां पर संकेतक लगा होता है और जब ये कुंडली घूमती है तो ये संकेतक भी यहां से घूमेगा, विक्षेपित होगा। ठीक है, अब मैं यहां पर बात करता हूं इसके कार्यविधि की, ये कैसे काम करता है, ये कैसे काम करेगा। तो इसे आप देखें, कार्यविधि समझ लीजिए इसकी। देखिए यहां से जब धारा बहेगी तो यहां से होती हुई इस कुंडली में से होती हुई, बहुत सारे इसमें फेरे हैं, यहां से होती हुई ये धारा इधर से पास हो रही है। जब ये धारा इस कुंडली में से प्रवाहित होती है जो कि चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई है, तो इस कुंडली के ऊपर बल आघूर्ण काम करेगा, ये अपने स्थान से घूमेगी। जितनी ज्यादा धारा प्रवाहित करेंगे ये उतनी ही ज्यादा घूमेगी। तो तत्पश्चात ये जब घूमती है तो इसी से जुड़ा हुआ ये संकेतक, इसके ऊपर ही क्या लगा है, ऐसे संकेतक, तो ये घूमेगी तो ये इसके ऊपर लगा हुआ जो संकेतक है वो भी घूमेगा और उसके घूमने से हमें रीडिंग प्राप्त होगी, जो पाठ्यांक है, जो धारा बह रही है उसका मान प्राप्त होगा, उसकी डायरेक्शन प्राप्त होगी। तो इस तरीके से काम करता है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखी कुंडली पर, कुंडली में से जब धारा का प्रवाह होता है तो उस पर बलयुग्म आघूर्ण लगता है और उस बलयुग्म आघूर्ण के कारण से कुंडली विक्षेपित होती है। बात करते हैं यहां पर इसके सिद्धांत की। तो देखिए इसका एक आसान सा सिद्धांत है, क्लियर करें इसको भी दिमाग में फिर बैठाएंगे कि जब इसमें से धारा का प्रवाह किया जाता है तो कुंडली के ऊपर एक बल आघूर्ण काम करेगा। तो कुंडली पर कार्यरत बल आघूर्ण कितना होता है, देखिए कुंडली पर कार्यरत बल आघूर्ण उस बल आघूर्ण को हम टो से पुट कर रहे हैं। और देखिए टो बराबर होता है एम बी साइन थीटा। ये जो एम होता है वो एन आई ए के बराबर होता है, तो N I A B sine theta. यहां पर जो चुंबकीय क्षेत्र क्रिएट हो रहा है वो इस तरीके से हो रहा है कि ये इस कुंडली के तल से होकर ही गुजरे। तत्पश्चात यहां पर जो चुंबकीय क्षेत्र है इसको हम त्रिज्यीय क्षेत्र कहते हैं। तो त्रिज्यीय क्षेत्र के लिए स्मॉल एम और बी के बीच का एंगल 90 डिग्री हो जाएगा, मतलब थीटा बराबर 90 डिग्री हो जाएगा, जिससे साइन थीटा बराबर 1 हो जाएगा। और तत्पश्चात जो टो का मान है वो एन आई ए बी के बराबर हमें मिलने वाला है, ये हमें प्राप्त होने वाला है। क्लियर? अब देखें कि ये कुंडली ऐसे घूमी तो इस स्प्रिंग में, इस तार के अंदर एक ऐंठन उत्पन्न हुई, एक ऐंठन उत्पन्न हुई। और देखो दोनों तरफ, ये तो इधर घूर्णन गति कर रहा है, पर एक स्थिति के बाद में वो क्या है, साम्य की स्थिति में आकर रुक जाएगी। तो इसका मतलब इधर घुमाने वाला बल आघूर्ण और उसको वापस उसी पोजीशन में लाने वाला जो बल आघूर्ण है, जिसको हम प्रत्यानयन बल आघूर्ण कहते हैं, ये ऐंठन के कारण से लगता है। और दोनों जब बराबर होंगे तो वो जो कुंडली है वो साम्य की स्थिति में होगी। देखो यदि चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र के कारण से जो बल आघूर्ण क्रिएट हो रहा है वो बल आघूर्ण है एन आई ए बी, वो ज्यादा होगा तो ये इधर घूमेगी, और ये प्रत्यानयन बल आघूर्ण है तो वो इधर घूमेगी। ठीक है, जब दोनों बराबर होंगे तो ये कुंडली स्थिर हो जाएगी। हम कंसिडर कर लेते हैं साम्य की स्थिति में। एक बार देखिए प्रत्यानयन बल आघूर्ण कितना होगा, प्रत्यानयन बल आघूर्ण, प्रत्यानयन बल आघूर्ण टो बराबर सी इंटू फाई से हम पुट कर सकते हैं, जहां सी इसका ऐंठन नियतांक, ऐंठन दृढ़ता नियतांक या प्रत्यानयन बल नियतांक भी इसको कहा जाता है, बल आघूर्ण नियतांक। ये फाई है, इसके द्वारा उत्पन्न कोण, प्रारंभिक स्थिति से बनाया गया कोण, ये फाई है। अब देखिए साम्य की स्थिति में दोनों बराबर हो जाएंगे, साम्य की स्थिति में दोनों क्या हो जाएंगे, ये और ये दोनों बल आघूर्ण क्या है, बराबर हो जाएंगे। तो यहां से एन आई ए बी बराबर होगा सी फाई के, और यहां से हम आई बराबर आई बराबर हम पुट कर दें सी बट्टे में एन आई, आई तो रह ही गया, एन ए बी फाई, और यहाँ से आई और फाई दोनों को हम समानुपाती दिखा सकते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि जितनी ज़्यादा धारा बहेगी कुंडली में विक्षेप उतना ही ज़्यादा प्राप्त होने वाला है। तो कुंडली के अंदर जो विक्षेप है वो इसमें से बहने वाली धारा के समानुपाती होता है। दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, समानुपाती होंगे। और ये देखिए इसको हम एक कांस्टेंट के रूप में ले सकते हैं, कैसे पुट कर देते हैं इसको। देखिए आई बराबर के फाई से भी पुट कर देते हैं, आई बराबर के फाई, ये जो के है वो सी अपॉन में एन ए बी के बराबर है। इसे हम धारा मापी का परिवर्तन गुणांक भी इसको कहा जाता है। तो धारामापी का सिद्धांत क्या है, जितनी ज्यादा धारा बहेगी कुंडली में विक्षेप भी उतना ही ज्यादा प्राप्त होगा। तो ये चीज क्लियर हो जानी चाहिए, धारामापी का सिद्धांत स्पष्ट हो जाना चाहिए, ये मैंने स्पष्ट भी कर दिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं, धारामापी से रिलेटेड कुछ और महत्वपूर्ण चीजें यहां पर हम देखेंगे। अब यहां हम बात करेंगे धारामापी की सुग्राहिता के बारे में। देखिए धारामापी की सुग्राहिता क्या है। धारामापी की सुग्राहिता, देखिए यहां पर हमने अभी अभी एक रिलेशन निकाला है आई बराबर के फाई, और इसे हम आई बराबर सी अपॉन में N A B into phi के रूप में भी लिख सकते हैं। ये हमारे पास में एक रिलेशन आया था। तो देखिए यहां से आई और फाई है वो दोनों एक दूसरे के समानुपाती होते हैं, दोनों एक दूसरे के क्या हैं, समानुपाती। तो देखिए कोई भी जो धारामापी है उसकी सुग्राहिता कि वो कितने अच्छे से काम करता है वो डिपेंड करेगा कि यदि आप कम से कम धारा भी प्रवाहित करें ना, अल्प धारा भी प्रवाहित करें तो धारामापी में पर्याप्त विक्षेप उत्पन्न होना चाहिए कि जैसे ही धारा प्रवाहित हो तो उसमें विक्षेप आना चाहिए, और अल्प यदि धारा में परिवर्तन करें तो भी उसमें विक्षेप दिखना चाहिए, डिफ्लेक्शन दिखना चाहिए। तो उसी को हम कहते हैं धारामापी की सुग्राहिता, कि अल्प धारा प्रवाहित करने पर भी धारामापी में यदि पर्याप्त विक्षेप प्राप्त होता है तो उसको हम धारामापी की धारा सुग्रा, धारामापी की सुग्राहिता कहते हैं। देखो धारा सुग्राहिता अलग है, धारामापी की सुग्राहिता अलग है। क्लियर। अब हम बात करेंगे धारा सुग्राहिता। धारा सुग्राहिता किसे कहते हैं?
धारा सुग्राहिता, इसको हम एस आई से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करेंगे? एस आई से। धारा सुग्राहिता। देखिए डेफिनेशन क्या है कि प्रति एकांक धारा प्रवाहित करने पर कुंडली में उत्पन्न विक्षेप। चलिए डेफिनेशन में आपके सामने रख देता हूं। प्रति एकांक धारा प्रवाहित करने पर, प्रति एकांक धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न विक्षेप, उत्पन्न विक्षेप धारा सुग्राहिता कहलाता है। धारा सुग्राहिता कहलाता है। इनसे रिलेटेड जो फॉर्मूला है वो देखिए, धारा सुग्राहिता को हम एस आई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये फाई अपॉन में आई के बराबर होता है। प्रति एकांक धारा प्रवाहित करने पर उत्पन्न विक्षेप, आई को आप एक कर दीजिए, जो फाई है वही क्या होगा, एस आई होगा। तो देखिए हमें फाई अपॉन में आई की वैल्यू चाहिए, तो यहां से आप देखें फाई अपॉन में आई, आई का भाग लगा दे, बाकी राशियां दूसरी तरफ ले जाइए तो एन ए बी अपॉन में सी। तो इसका जो फॉर्मूला है वो आ जाएगा हमारे पास में एन ए बी अपॉन में सी। ये आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। देखिए इस अब कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि धारा सुग्राहिता का मान किस पर डिपेंड करता है, तो देखिए एन पर, ए पर, बी पर और सी चारों राशियों पर डिपेंड करता है। एन है फेरों की संख्या, ए है कोयल का क्षेत्रफल, बी है चुंबकीय क्षेत्र और सी है ऐंठन नियतांक। तो यहां पर आप ध्यान दें, एन को बढ़ाकर, ए को बढ़ाकर, बी को बढ़ाकर हम धारामापी की सुग्राहिता बढ़ा सकते हैं। इसके साथ में ऐंठन नियतांक को कम करके भी धारा सुग्राहिता को इंक्रीज कर सकते हैं। इस फॉर्मूले से इसका जो मात्रक है वो आ जाएगा डिवीजन प्रति एम्पियर, भाग प्रति एम्पियर इसका मात्रक आ जाएगा। तो यहां तक तो क्लियर हो गया होगा। फिर है वोल्टेज सुग्राहिता, वोल्टेज सुग्राहिता, और वोल्टेज सुग्राहिता को हम एस वी से रिप्रेजेंट करते हैं, एस वी से। तो दो बिंदुओं के मध्य प्रति एकांक विभवांतर लगाने पर कुंडली में उत्पन्न जो विक्षेप है उसको हम कहेंगे वोल्टेज सुग्राहिता। तो देखिए डेफिनेशन क्या है, दो बिंदुओं के मध्य, दो बिंदुओं के मध्य प्रति एकांक, प्रति एकांक विभवांतर लगाने पर कुंडली में उत्पन्न विक्षेप, कुंडली में उत्पन्न विक्षेप वोल्टेज सुग्राहिता कहलाता है। वोल्टेज सुग्राहिता कहलाता है। देखिए इसके फॉर्मूले क्या हो जाएंगे, किस तरीके से होंगे वो भी देखिए। एस वी बराबर, एस वी बराबर आ जाएगा फाई अपॉन में वी, फाई अपॉन में वी। देखो जो मैंने डेफिनेशन लिखी उसी के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला पुट कर दिया है। अब देखिए इस फाई अपॉन we की जगह हम लिख सकते हैं आई इंटू are, और फाई अपॉन में आई है वो होता है एस आई, तो एस आई बट्टे में आर भी हो गया। इसे हम एन ए बी अपॉन में सी इंटू are से भी इसको लिख सकते हैं। क्लियर? तो ये इसका फॉर्मूले हो गए, अलग-अलग तरीके से फॉर्मूले हो गए। वोल्टेज सुग्राहिता और धारा सुग्राहिता के बीच में आपस में क्या रिलेशन होता है वो भी हमारे पास में आ गया है। अब यहां पर देखें कि वोल्टेज सुग्राहिता की जो वैल्यू है वो किन राशियों पर डिपेंड करती है। तो देखिए ये एन ए बी सी इनके ऊपर डिपेंड नहीं करेगी। जैसे एन फेरों की संख्या दुगुनी कर देंगे तो प्रतिरोध भी क्या हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा। क्लियर? तो इसके उप-, इनके ऊपर डिपेंड नहीं करता, वोल्टेज सुग्राहिता का मान इन पर, अ, निर्भर नहीं करता है। तो ये वोल्टेज सुग्राहिता भी समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कि, अ, कोई भी जो वोल्ट मीटर है या एमीटर है उसको हम धारामापी से कैसे प्राप्त कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं। देखिए धारामापी का एमीटर में रूपांतरण, हम धारामापी की सहायता से ही एमीटर को निर्मित कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो देख लेंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं भाई एमीटर होता क्या है। तो एमीटर एक धारा का मापन करने वाला उपकरण है। ये धारा का मापन करने वाला उपकरण, करने वाला उपकरण है ये।
ठीक है, इसे परिपथ के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, इसे परिपथ में श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है, श्रेणी क्रम में संयोजित करते हैं, जोड़ते हैं, संयोजित करते हैं। बात करते हैं यहां पर आदर्श एमीटर की। आदर्श एमीटर, तो देखिए आदर्श एमीटर है का प्रतिरोध शून्य होता है, क्योंकि ये श्रेणी क्रम में जुड़ता है तो इसमें से मैक्सिमम धारा बहनी चाहिए, धारा पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, तो आदर्श एमीटर का प्रतिरोध शून्य होता है। ये तो इनकी बेसिक जानकारी हुई, ठीक है। अब मैं यहां पर बात करता हूं कि भाई एक धारामापी से एमीटर हम कैसे बना सकते हैं। तो धारामापी से एमीटर बनाने का तरीका है कि धारामापी के समांतर क्रम में, धारामापी के समांतर क्रम में अल्प प्रतिरोध संयोजित करके, बहुत छोटा प्रतिरोध संयोजित करके, अल्प प्रतिरोध को हम यहां पर शंट प्रतिरोध भी कहेंगे, शंट प्रतिरोध भी कहा जाएगा, संयोजन करके। अब आप यहां पर ध्यान दें कि जैसे हमारे पास में एक धारामापी है, ये हमारे पास में एक धारामापी है जिसका प्रतिरोध है कैपिटल जी, और इसके समांतर क्रम में हम एक शंट प्रतिरोध जोड़ेंगे। शंट प्रतिरोध का प्रतिरोध है एस, ठीक है। तो इस तरीके से जोड़ देंगे तो अब ये जो निकाय आप देख रहे हैं यहां से लेकर यहां तक, ये हमें मिल जाएगा, यह है एमीटर। ये क्या बन गया है, अब एमीटर बन गया है। ये जो डॉटेड लाइन है उसके अंदर Galvanometer के समांतर क्रम में हमने एक शंट प्रतिरोध जोड़ दिया, तत्पश्चात ही एमीटर में कन्वर्ट हो गया है। देखिए विद्यार्थियों, यहाँ से आने वाली जो धारा है वो आई है, ये यहाँ पर एक तो धारा मापी में से जा रही है, उसको मैं आई जी से लिख दूं, और यहाँ एस में से जा रही है तो आई माइनस आई जी जाएगी, क्योंकि यहाँ से आई जी जा रही है तो यहाँ से आई आ रही है तो यहाँ से आई माइनस आई जी धारा का प्रवाह हो रहा है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन ऐसे आता है कि भाई टोटल अधिकतम कितनी धारा बह रही थी वो तो है आई, धारामापी में से बहने वाली धारा आई जी, शंट प्रतिरोध एस और धारामापी का प्रतिरोध कैपिटल जी, इनके बीच में आपस में क्या संबंध होता है। और क्वेश्चन ऐसे पूछ लेते हैं भाई कितने मान का शंट प्रतिरोध यहां पर संयोजित करेंगे इस इस रेंज का यदि आप एमीटर प्राप्त कर रहे हो तो। तो यहां से आप ध्यान दें ए और बी, धारामापी के सिरों पर विभवांतर और शंट प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर बराबर होगा। तो धारामापी के सिरों पर विभवांतर को हम VG से, शंट प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर को VS से, और विभवांतर बराबर होता है धारा इनटू में उसका प्रतिरोध। तो धारामापी में से बहने वाली धारा IG, उसका रेजिस्टेंस है कैपिटल जी। इसी प्रकार से शंट प्रतिरोध में से बहने वाली धारा है I minus I जी और उसका जो रेजिस्टेंस है वो है S। अपन को वैल्यू चाहिए शंट प्रतिरोध की, भाई शंट प्रतिरोध कितना होता है, तो उसका सीधा सा हमारे पास में एक फॉर्मूला आ जाएगा, शंट प्रतिरोध कैपिटल एस बराबर I G upon I minus I G into capital G. ये फॉर्मूला आ गया। इस वाले फॉर्मूले को आपको ध्यान में भी रखना है, ठीक है। तो ऐसा इतना शंट प्रतिरोध जोड़कर हम किसी धारामापी को एमीटर में रूपांतरित कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूं यहां पर धारामापी का वोल्टमीटर में रूपांतरण। अब हम किसमें रूपांतरण करने वाले हैं, यहां पर आ जाएगा वोल्टमीटर। धारामापी को वोल्टमीटर में कैसे रूपांतरित करेंगे, तो देखिए वोल्टमीटर का काम क्या होता है, दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर का मापन। दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर का मापन किसके जरिए किया जाएगा, वोल्टमीटर की सहायता से किया जाएगा। चलिए देख लीजिए एक बार, इनसे संबंधित जितने भी बिंदु है, महत्वपूर्ण बिंदु, वो हम देखेंगे। धारामापी का वोल्टमीटर में रूपांतरण, वोल्टमीटर आ गया अपने पास में। अब हम क्या लेकर चल रहे हैं, वोल्टमीटर। तो सबसे पहला बिंदु तो यही है कि भाई वोल्टमीटर का काम क्या है। तो वोल्टमीटर का काम हमारे पास में है दो बिंदुओं के मध्य का विभवांतर का मापन। दो बिंदुओं के मध्य के विभवांतर का मापन, विभवांतर का मापन करने वाला उपकरण है, करने वाला उपकरण है वोल्टमीटर। आप ध्यान दें, ये जो वोल्टमीटर है ये समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। जिन दो बिंदुओं के मध्य आपको विभवांतर ज्ञात करना है समांतर क्रम में जोड़ा, क्रम में जोड़ा जाता है। तो उन दोनों बिंदुओं के समांतर क्रम में हम वोल्टमीटर को संयोजित कर देंगे। एक आदर्श वोल्टमीटर में से धारा बहुत कम बहनी चाहिए, तो धारा बहुत कम बहेगी तो उसका जो रेजिस्टेंस है वो अनंत हो जाएगा। बहुत कम रखे धारा का मान जीरो के बराबर, बिल्कुल नहीं बहनी चाहिए, तो बिल्कुल ना बहे तो आदर्श वोल्टमीटर का जो प्रतिरोध है वो अनंत होना चाहिए, अनंत होता है। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब यहां पर हम बात कर लेते थोड़ी सी कि भाई किसी धारामापी को एमीटर में कैसे, सॉरी वोल्टमीटर में कैसे रूपांतरित करेंगे। तो धारामापी को वोल्टमीटर में रूपांतरित करने के लिए वोल्टमीटर के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध जोड़ेंगे। क्लियर करें इसे। धारामापी के श्रेणी क्रम में, धारामापी के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध, यहां पर उच्च प्रतिरोध जोड़ा जा रहा है और वो भी श्रेणी क्रम में जोड़ा जा रहा है उच्च प्रतिरोध, और उस उच्च प्रतिरोध को हम आर एच से लिखेंगे। संयोजित करके वोल्टमीटर का निर्माण करते हैं, वोल्टमीटर का निर्माण करते हैं। क्लियर? देखो कैसे करेंगे। ये जैसे हमारे पास में कोई रेजिस्टेंस है, कोई रेजिस्टेंस है अज्ञात है, है ना। ये बिंदु ए है, ये बिंदु बी है। हम बिंदु ए और बी के मध्य का विभवांतर ज्ञात करना चाहते हैं, तो इसके समांतर क्रम में हम क्या जोड़ेंगे, एक वोल्टमीटर जोड़ेंगे। तो समांतर क्रम में वोल्टमीटर जोड़ना है तो आपको पहले धारामापी से वोल्टमीटर बनाना पड़ेगा, और बनाने के लिए क्या करोगे आप, धारामापी के श्रेणी क्रम में एक उच्च प्रतिरोध जोड़ देंगे। तो ये आपके पास में बन गया है वोल्टमीटर। ये क्या बन गया है अब, एक वोल्टमीटर बन गया है। तो यह है वोल्टमीटर, वोल्टमीटर। ठीक है, कैसे बना इसको क्लियर कर लें आप कि यहां पर हमारे पास में एक धारामापी है जिसका रेजिस्टेंस है कैपिटल जी और उसके श्रेणी क्रम में हमने जोड़ दिया है कैपिटल आर, आर एच से हमने लिखा है इसको, किससे लिखा है, आर एच से। अब देखो ए और बी के मध्य का विभवांतर, ए व बी के मध्य का विभवांतर, ए और बी के बीच का विभवांतर कितना होगा, तो इसे भी देखें आप। तो ए और बी के बीच का विभवांतर वी हम लेकर चल रहे हैं, तो विभवांतर उतना ही इसके ऊपर होगा, तो विभवांतर बराबर होता है धारा, इसमें से बहने वाली धारा है आई जी, यहां से आ रही है आई, तो आई जी इंटू इनका रेजिस्टेंस कैपिटल जी प्लस में आर एच, तो यहां से हमारे पास में क्या आ जाएगा, वी बट्टे में आई जी बराबर जी प्लस में आर एच, और आर एच बराबर क्या आ गया, वी बट्टे में आई जी, धारा मापी से बहने वाली धारा माइनस में कैपिटल जी। ये हमारे पास में उच्च प्रतिरोध कि किसी धारा मापी के श्रेणी क्रम में आर एच प्रतिरोध जोड़ देंगे, जिससे हमें वी वोल्ट का वोल्टमीटर प्राप्त हो जाएगा। तो ये तो वोल्टमीटर का रजिस्ट पर वोल्टता है भाई, कितनी अधिकतम वोल्टता मापता है वो धारा मापी में से बहने वाली धारा, धारा मापी का रेजिस्टेंस। क्लियर? तो यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। अब हम धारा मापी पर ही आधारित कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस यहां पर ले लेते हैं, एक एक करके उनको सॉल्व कर लेते हैं। चलिए देखिए, एक एक करके इन क्वेश्चंस को देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन देखिए कि चल कुंडली धारामापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए क्या कम करना चाहिए। तो देखिए यहां पर धारामापी की सुग्राहिता है, तो कौन सी राशि को कम करना चाहिए? तो देखिए जो निलंबन तार है, जो लटका हुआ तार है, उसके मरोड़ी गुणांक, मरोड़ी नियतांक को हम कम करके धारामापी की सुग्राहिता को इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, यहां पर क्वेश्चन देखेंगे बैलिस्टिक धारामापी में, ये वाला क्वेश्चन देखिए, बैलिस्टिक धारामापी में कुंडली को अधात्विक फ्रेम पर लपेटा जाता है, ऐसा किया जाता है। क्यों करते हैं ऐसा? ताकि उसके अंदर भंवर धाराएं उत्पन्न ना हो, भंवर धाराओं को कम करने के लिए, दूर करने के लिए। तो इसमें ऑप्शन आएगा भंवर धाराओं को दूर करने के लिए, क्योंकि धातु के अंदर भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है, तो अधात्विक फ्रेम के ऊपर उनको लपेटते हैं ताकि भंवर धाराएं उत्पन्न ना हो, उसमें भंवर धाराएं उत्पन्न ना हो। इसलिए हम अधात्विक फ्रेम के ऊपर जो विद्युत रुद्ध तांबे के तार हैं वो लपेटते हैं। क्लियर? अब यहां पर ये अगला क्वेश्चन देखेंगे कि Galvanometer का प्रतिरोध 50 ओम, देखिए क्या क्या दे रखा है, धारा मापी का जो प्रतिरोध है वो हमें दे रखा है 50 ओम, जो कि पांच गुणा दस की घात माइनस चार एम्पीयर की धारा के लिए पूर्ण विक्षेप देता है। तो ये आई का मान है, पूर्ण विक्षेप की स्थिति में बहने वाली जो धारा है वो आई को बताएगी। ठीक है, फिर हमारे पास में है 3 वोल्ट का पाठ्यांक, ये पाँच गुणा धारामापी में से बहने वाली धारा है तो पाँच गुणा ये आई जी का मान है। फिर तीन वोल्ट का पाठ्यांक प्राप्त करने के लिए Galvanometer के साथ श्रेणी क्रम में कौन सा प्रतिरोध जोड़ना चाहिए? तो वी का जो मान है वो है तीन वोल्ट और श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ जो रेजिस्टेंस है वो क्या होना चाहिए? तो श्रेणी क्रम में जुड़ने वाला जो रेजिस्टेंस है वो हमारे को निकालना है आर एच बराबर वी बट्टे में आई जी माइनस में कैपिटल जी। तो यहाँ से वी का मान तीन, आई जी का मान पाँच गुणा दस की घात माइनस चार और जी का मान पचास। तो इसको हम तीन गुणा दस की घात चार बट्टे में पाँच माइनस पचास, इसको हम तीस बट्टे में पाँच गुणा एक हजार माइनस पचास, तो ये यहाँ से छः बार में कैंसिल हो गया, तो छः हजार माइनस पचास, तो इसका आंसर आ जाएगा पाँच हजार नौ सौ पचास ओम। तो इतने ओम का रेजिस्टेंस जोड़ेंगे तो वो तीन वोल्ट का वोल्ट मीटर मिल जाएगा। ठीक है, एक और क्वेश्चन हमारे पास में है, इसे भी देख लीजिए कि एक Galvanometer की कॉइल का प्रतिरोध सौ ओम है, कैपिटल जी का मान कितना है सौ ओम। एक मिली एम्पियर धारा प्रवाहित करने पर इसमें फुल विक्षेप स्केल विक्षेप मिलता है। तो फुल स्केल विक्षेप मिलने का मतलब हो गया कि आई जी का मान कितना दे रखा है, एक मिली एम्पियर। ठीक है, फिर यहाँ से इस Galvanometer को दस एम्पियर के, तो यहाँ से इसमें बहने जो एमीटर में हम कन्वर्ट करें उसमें दस एम्पियर की धारा बहनी चाहिए। तो क्या प्रतिरोध लगाना चाहिए? तो शंट प्रतिरोध की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। ओके, तो देखिए शंट प्रतिरोध का फॉर्मूला क्या था, आई जी बट्टे में आई माइनस आई जी इंटू में कैपिटल जी। तो यहां से आई जी का जो मान है वो है एक गुणा दस की घात माइनस तीन बट्टे में दस माइनस दस की घात माइनस तीन इंटू में सौ। तो ये हमारे पास में दस की घात माइनस तीन में यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ, यहाँ पर भी क्या आ जाएगा दस की घात माइनस तीन हम कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा दस की घात माइनस तीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ऊपर वाला कॉमन आ गया, नीचे वाला पड़ा है तो वो ऊपर जाएगा तो दस हजार हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा दस हजार माइनस एक गुणा में सौ पड़ा, ये ये तो कट जाएंगे, तो एस बराबर सौ। और देखो यहां पर दस हजार में से एक घटाएंगे तो लगभग मैं इसको दस हजार ही लेकर चलूं, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, जीरो पॉइंट जीरो एक ओम का रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा, जीरो पॉइंट जीरो ओम के समथिंग रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा। ओके, तो ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने धारामापी से रिलेटेड महत्वपूर्ण जो बातें हैं, टॉपिक है, वो सबको समझा जाना, और मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। विद्यार्थियों, NEET से रिलेटेड जो notes हैं वो आप हमारे एप्लीकेशन से ले सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, देख सकते हैं, वहाँ से समझ सकते हैं। वीडियोस के ऊपर, वीडियोस भी आपको वहाँ पर ए टू जेड मिल जाएंगे। तो हमारी एप्लीकेशन की जो लिंक है वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और अपना जो संपूर्ण सिलेबस है बिना किसी व्यवधान के आप वहाँ पर समझ सकते हैं, देख सकते हैं, कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व से रिलेटेड ही कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस लेकर लौटेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।